हेलो बच्चों, आप सब कैसे हो? मैं हूं Shaily Sharma, आपकी टीचर और आपकी सबसे अच्छी दोस्त। क्या आप जानते हो कि आज हम कौन सी कहानी सुनेंगे? तो बच्चों, आज मैं आपको साइंस यानी विज्ञान की कहानी सुनाऊंगी। प्यारे प्यारे बच्चों, क्या आपको पता है कि केंचुआ या earthworm हमारे क्या काम आते हैं? तो चलिए बच्चों, आज अपन केंचुए की ही कहानी सुनते हैं। केंचुए को किसानों का मित्र या farmer's friend कहा जाता है, क्योंकि केंचुए किसान के काम को आसान बना देते हैं। बच्चों, क्या आपको मालूम है कि बारिश के पहले केंचुए कहाँ छुपे होते हैं? बारिश से पहले केंचुए ज़मीन की सबसे ऊपरी परत, जिसे ह्यूमस कहते हैं, उसके नीचे छुपे रहते हैं। और जब बारिश का मौसम आता है तो मिट्टी की ऊपरी परत तेज़ बारिश के कारण अपनी जगह से हट जाती है और ये केंचुए बाहर आ जाते हैं। तो बच्चों, अब अगर आपसे कोई कहे कि केंचुए बारिश के पानी के साथ गिरते हैं तो आप बता देना कि केंचुए कहाँ से आते हैं। परंतु बच्चों, क्या आप जानना नहीं चाहते कि ऐसा बारिश के मौसम में ही क्यों होता है? तो बच्चों, इसका कारण है हाइबरनेशन या शीत निद्रा। केंचुए, मेढक, सांप, छिपकली मतलब earthworm, फ्रॉग, स्नेक, लिजर्ड, ये सभी हमें सर्दियों के मौसम में कहीं भी दिखाई नहीं देते, क्योंकि ये सब ठंड के कारण भाग जाते हैं, मतलब हाइबरनेशन में चले जाते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी का टेम्परेचर हमारी बॉडी की तरह बदलते मौसम में एडजस्ट नहीं हो पाता और इसीलिए ये सब कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स कहलाते हैं, जबकि हम सब वार्म ब्लडेड एनिमल्स कहलाते हैं। केंचुए का साइंटिफिक या वैज्ञानिक नाम फेरिटिमा पोस्तुमा है, जो कि एनिलिडा संघ या फाइलम का सदस्य है। अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो आपको केंचुए के शरीर पर बहुत सारे रिंग्स जैसी रचनाएं दिखाई देंगी। इसी कारण इसे एनिलिडा फाइलम में रखा गया है। क्या आपको पता है कि केंचुए हमारे और हमारी प्रकृति मतलब नेचर के लिए कितने ज़रूरी हैं? केंचुए जीवित और मृत मतलब लिविंग और नॉन लिविंग दोनों ही स्टेजेस में हमारे काम आते हैं।
बच्चों, क्या आप जानते हो कि केंचुओं को पाला भी जाता है और इसे वर्मी कल्चर कहते हैं और केंचुए से बनी खाद को वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। तो बच्चों, अब आप जान गए ना कि केंचुए हमारे लिए कितने काम के हैं और ये बारिश के साथ नहीं गिरते, बल्कि ये तो ज़मीन के अंदर छुपे रहते हैं। तो बच्चों, आपको आज की कहानी कैसी लगी? आप इस कहानी के बारे में अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर बताना। और हाँ, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना।